आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है हमां आपको लेकर मुंबई बैंडरा वेस्ट में और बैंडरा वेस्ट में सल्वान खान शारुक खान आमेर खान संजेदत और जितने भी यहां पर कलाकार जैसे की दिलिप कुमार है रविना टंडन संजीव कुमार एश्व अपड़ा अजय देवगान हेममालनी शत्रुगन सिना अनिल कपूर रितिक रोशन विराट कोली अनुषका शर्मा कैटरिना कैफ और विकी कोशल का घर आप इस वीडियो में देखने वाले हैं और हम शुरुवात कर रहे हैं महभूब स्टूडियो से यहां पर सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे टाइगर श्राफ का घर यह हम आपको लेकर जा रहे हैं यह सीडिया यहां पर आ जाती है मांट मेरी चर्च के लिए जैसे ही जाते हैं आपने दोस्तों इन सीडियों को देखा होगा यह स्टियर्स और जिस बिलकुल राइट साइड में आपको और यह बिल्डिंग को आप यह देख लीजिए सामने दिख रही है दोस्तों इसे वास्टू बैंडरा के नाम से इस बिल्डिंग को जाना जाता है यह देख लीजिए और जी हां दोस्तों यहां पर टाइगर श्राफ चेकी श्राफ रहते हैं यहां पर सेवन्थ फ्लॉर प आपको दिगजों के यहां पर लेकर जाएंगे जैसा कि हमने बताया आपको तो दोस्तों आपको जेकी श्राफ के घर से टाइगर श्राफ के घर से सीधे ही सीधे चलते चले जाना है और हम आपको बाश्या खान पठान के यहां पर लेकर जाएंगे सल्मान खान के यहां पर लेकर जाएंगे आमिर खान के यहां पर लेकर जाएंगे जैसा कि हमने आपको बताया जुहू में भी आपको लेकर जाएंगे जिसमें की जै और वीरू का घर जी हां बसंती का घर सारे घर हाज हम आपको दिखाने वाले हैं तो दिल थाम के बैठिए और ये हम आपको बातों में लेकर पहुंच चुके हैं जी हां दोस्तों जिन्हें की शारुख खान कहा जाता है जी हां दोस्तों बाश्या खान जी हां दोस्तों ये उनका घर मन्नत को ह हम आपको दिखा रहे हैं यह आप देख लीजिए दोस्तों नहोंने अपनी नेम प्लेट जो है मनत की बिल्कुल डाइमंड टाइप में उसको बनवाकर लोगों के लिए लगा दी गई है ताकि वो लोग जो भी लोग आते हैं यहां पर अच्छे से सेलफी वगरा ले सके दोस आप बेंडरा वेस्ट से दोस्तों बस के माध्यम से भी आप आ सकते हैं और आटो रिक्षा के माध्यम से अगर आप आते हैं तो बीस रुपर शेरिंग लेता है बेंडरा वेस्ट इस्टेशन के करीब से दोस्तों यहां पर आप आ सकते हैं और इसी के आगे बेंडरा वरली दोस्तों ये चलिए अब हम आपको यहां से आगे लिए चलते हैं और यहां की खुबसूरती बैंड स्टेंड की आप लोग देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही खुबसूरत जगह है ये और यहीं पर राइट साइड में जो है सलमान खान इन्हीं सड़कों पर साइकल चलाते और बीच में ही पड़ता है रेखा जी और जॉन इबराहिम का घर चलिए पहले उस जगह को दिखाते हैं उस लोकेशन को हम आपको दिखाते हैं उसके पश्चात आपको दिगजो के घर भी आपको दिखाएंगे शारुख खान का घर तो आपने देख लिया और ये जेट प रेखा जी का घर अगर आप देखना चाहते हैं तो चलिए हम आपको लिए चलते हैं आगे और लिए चलते हैं आपको जान इबराहिम और रेखा जी का घर दिखाने के लिए ये सामने आप ये देख सकते हैं जी यहां दोस्तो बसेरा यहीं पर रेखा जी जो है रहती हैं द यहां पर रहते हैं यह पीछे वाली अब्राहिम बहुत ही अच्छे और सच्छे और वेजिटेरियन इंसान है दोस्तों बहुत ही अच्छे इंसान तो चलिए अब हम सलमान खान और शारुक खान के घर के बीच में ही रेखा और जॉन इब्राहिम का घर है दोस्तों और दोस्तो इसके पश्चाद दोस्तो हम आपको लेकर आ चुके हैं आप सब के भाईजान सब के चाहने वाले चीहां दोस्तो सल्मान खान का घर आप सभी लोग चानते ही हैं लेकिन आज के इस वीडियो में आपने जो कभी नहीं देखे होंगे उन चेहरों को भी हम आपको द of fiance किन दिखाने वाले हैं यह सल्मान खान का घर अपार्टमेट लेख्वेस्ट में यहां पर आने के लिए धुश्ट बहुंड़स से ही आपको आना पड़ेगा और दीश रुप drama और यहां पर लेता और यह पूरा गेलेक्सी अपार्टमेंट आप देख सकते हैं सलमान खान का उनके घर से दोस्तों महभूब स्टूडियो जो है मात्र आधा किलोमेटर की दूरी पर ही इस्तित है कभी कभी तो वह पैदल ही चले जाते हैं कभी साइकल से चले जाते हैं और चलिए हम बताते हैं आपको महभूब स्टूडियो यह हम राउन लेकर दोस्तों पूरा आपको लेकर आए हैं और यह जो चुरहा आ रहा है यहां से राइट जैसे ही जाएंगे तो सीधा महभूब स्टूडियो पहुंच जाते हैं और इसके पश्चात हम आपको इनके प्रोड़क्शन हाउस का जो दिखाते हैं जहां पर की यह कास्टिंग किया करते हैं दोस्तों और यह हम आपको लेकर आ चुके हैं चर्च के करीब में ही इस व process अद्रेस यहां पर लिखा हुआ है और यह इनका ओफिस है स्टूइल खान का और यह आप यह देख सकते हैं दोस्तों यह कोरियल रेलीव औ पर लगा हुआ है रादे फिल्म उन्होंने सॉयल खान सल्मान खान प्रोडक्शन का दोस्तों और यहां पर आकर आप अपनी किस्मत को आजमा सकते हैं यहां पर आकर आडिशन दे सकते हैं और इसके पच्चात हम आपको चलिए थोड़ा बैंडरा की गलियों में घुमते होंगे यहां पर यह लेफट में मजडिद है बैंडरा में जोगस पार्क के करीब में उनका घर है और हम आपको लेकर आ चुके हैं दोस्तों सचिन टैन्डूल कर जी हां क्रिकट समराठ सचिन टैन्डूल कर को भी कौन नहीं जानता है दोस्तों और यह उनका घर है यह आप धूरा सचिन टेंडू कर शाहिब का घर आप ये देख सकते हैं दो कहते हैं ना जो इनसान मेहनत करता है तो उन आपका और वाला भी उसका खयाल रगता है और यह सचिन टेंडूकर का घर बिलखकुल जोगरसपार्क के बिल्कुल पास में ही इस्थाher जोगस पार्क के पीछे की साइड मस्जिद आप किसी से भी पूछेंगे मस्जिद के उपोजिट साइड में ही थोड़ा सा आगे चलने के पश्चात ये आप सचिन टेंडूल करके घर दोस्तो आप पहुंच सकते हैं तो चलिए अब आगे ले चलते हैं थोड़ा सा स्पीड से दोस्तो दोनों खानों के घर तो आपने देख लिए हैं शारुख खान सल्मान खान और एक और खान बाकी हैं जी हाँ दोस्तो आमिर खान तो मिस्टर परफेक्शनिस्ट उन्हें कहा जाता है और अब हम आपको ये पूरा कार्टर रोड आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत और हम आपको लेकर जा रहे हैं आमेर खान के घर पर और ये हम आपको लेकर पहुँच चुके हैं Mr. Perfectionist जी हाँ दोस्तो आमेर खान का घर ये आप ये देख सकते हैं दोस्तो बहुत ही यहाँ पर उन्होंने दो फलेट जो है खरीदे हैं पूरा का पूरा फलोर दो फलोर खरीदे हुए हैं दोस्तो पूरे और बहुत ही महंगे घर है यहाँ पर और ये साइड में ही दोस्तो जो इश्वरे राइब की मम्मी यहां पर रहती है और उनकी खुद की बिल्डिंग है यह इश्वरे राइब बच्चन की और यहां से अब हम आपको आगे लिए चलते हैं और उस जगह पर आपको ले कर जाएंगे दोस्तों जहां पर की शारुख खान मनत खरीदने से पहले यह चल रहे हैं हम आपको जहां पर शारुख खान मनत खरीदने से पहले रहा करते थे तो हम फटा फटा आपको लेकर पहुंच चुके हैं और आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए यह हम आपको ऐसी जगह पर आज लेकर आए हैं आपने किसी भी वीडियो में नहीं देखा होगा दोस्तो एसी एसी जानकारियां और ये आप ये देख सकते हैं दोस्तों ये यहां पर ये यहां ये बिल्डिंग को आप ये देख रहे हैं दोस्तों और ये जो बिल्डिंग है इसे अमरित बिल्डिंग के नाम से जाना जाता है और यहां पर सेवंध फ्लोर पर दोस्तो यहां पर शारुख खान रहा करते थे और यह देख सकते हैं आप अमरित A और B विंग यहीं पर दोस्तो शारुख खान ने मन्नत खरीदने से पहले की जिन्दगी यहीं पर बिताई है और यह कार्डर रोड की पूरी खुबसूरती आप यह देख सकते हैं यह जगह जो है जोगस पार्क से पास ही में है हम आपको लेकर आच चुके हैं जुहू का बहुत ही फिमस होटल जे डबलू मेरेट होटल यहां से जुहू के फिल्म सितारों की शुरुआत करते हैं दोस्तों हम यह आ चुका है जुहू होटल दोस्तों यह आप लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं जुहू होटल जुहू का जुहू होटल बहुत ही पुराना होटल है और यह लेफ्ट साइड में दोस्तों यह वी होटल है यह आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वी होटल है और दोस्तों हमारे दूसरे कोहिनूर भारत के दूसरे कोहिनूर का घर यहां पर आ जाता है, यह है जलसा श्री अमिताब बचन सहाब का घर, अगर आप यहां पर आकर उनसे मिलना चाहते हैं, तो संडे के रोज शाम को पांच बजे दोस्तों वो बहार पबलिक से मिलने के लिए निकलते हैं आपकी किस्मत होगी तो दोस्तों आप संडे के रोज शाम को पांच बजे यहां पर आकर आप उनसे मिल सकते हैं यह है जलसा श्री अमिता बचन साहब का घर और यहां की खुबसूरत यहीं पर एश्वर राय बच्चन और अभिशिक बच्चन यहां पर निवास करते हैं यह वी होटल से देख लीजिए बिल्कुल चुराए पर ही यह घर जो है बिल्कुल चुराए के बिल्कुल करीब में ह यह जलसा को हम आपको दिखा रहे हैं दोस्तो और बहुत ही मेहनत करने के पश्चाद दोस्तो श्री अमिता बचन साहब ने यह बंगलोज बनाये हैं तीन चार बंगलोज हम आपको दिखाएंगे आज तो चलिए इसके पश्चाद हम आपको लेकर चलते हैं जी हां दोस्तो तो जे का घर आपने देख लिया वीरू का घर सिदे सिदे चलते जाना एक बस स्टॉप आएगा बस स्टॉप के साइट से ही हमें लेफ्ट मुनना है पहला ही लेफ्ट वो आता है और बस अमिजी के घर के पीछे ही ही मैं जी हां दोस्तों धरम जी जिन्हें धरम जी फिल्म इ घर चुन चुन के दोस्तों आप सारे फिल्म इंडिस्ट्री में जितने सितारे हैं यह आप ये रास्ता देखते जाएए अमिजी के घर की पीछे वाली रो में ही दोस्तों धरमेंदर जी का घर है यह हम आपको लेकर पहुँच चुके हैं यहीं पर सनी देवल बाबी देव और धरमेंदर जी यहीं पर निवास करते हैं हाला कि धरमेंदर जी तो ज्यादातर अपने फार्म हाउस पर ही ज्यादातर रहते हैं क्योंकि महां की आप और हवा बहुत ही खुली है और इन्होंने भी बड़ी ही मेहनत के पश्चाद दोस्तों यह जुहुमें घर लेना और यहीं पर बॉबी देवल सनी देवल अपनी फैमली के साथ में यहाँ पर निवास करते हैं और इसके पश्चाद हम आपको इनके घर के पास में ही दोस्तों जो जो भी घर हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं यह हमें राइट लिया और राइट लेते से ही दोस्तों यह इसका रिनुवेशन चल रहा था और बस यह बनकर तयार हो चुका है और राजे देवगन यहां पर बहुती जल्द शिफ्ट होने वाले हैं यह सामने ही धर्मेंद्र का घर है और जस्ट इसके आगे चलते से ही हमें राइट लेना है और यह हम आपको लेकर चल चुके हैं और जैसे ही राइट आप लेते हैं दोस्तों इंडास्ट्री के सबसे दिग्गत जिन्होंने दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे जिन्होंने शारुक खान की लाइब बनाई जी हां दोस्तों यश्च राज जी हां यश्च चोपड़ा और बी आर चोपड़ा दोनों भाई चलते चले जाना और उसके पच्चात हम आपको लेकर जाएंगे आप सबकी ड्रीम गर्ल हेमा मालली जी के घर यह हम आपको यह रोड़ पर लेकर आए हैं थोड़ा सा लेफ्ट कर और सीधे ही वापस हम आपको लेकर जा रहे हैं जोहू बस स्टेंड के पास में ही दोस्तो हिमा मालनी जी का घर है तो ये चलिए हम आपको हिमा मालनी जी के घर पर लेकर जा रहे हैं ऐसा लग रहा है ना कि आप हमारे साथ में एक एक फिल्मी सितारों के घर घूम रहे हैं आप खुद भी जाएंगे तो आपको कभी परेशानी नहीं होगी और आप इनके घर में पैदल वाक करते हुए आप पहुंच जाएंगे बाइक से हमने इसलिए ट्रेवल किया ताकि आपको फिल्मी सितारों के घर आपको किसी से पूछने की आवश्यक्ता ना पड़े और आप इनके घर पहुंच सकते हैं दोस्तों जिस तरीके से हम बाइक पर आपको ले कर आ रहे हैं वैसे ही आप इस रास्ते को फालू करते जाएंगे तो हर एक के घर पहुंच जा हैं जिन्होंने कात्या की भूमी का नवाई थी घृतक फिल्म में बहूत ही अच्छे विलें रहे हैं दोस्तों कुर्वानी फिल्म भी आपने देखियोगी बहुत ही पुराने और अच्छे कलाकार ये रहे है ڈین structural यहां धोस्तों यहां पुरा आप यह देख लिए और इस ही के जस्ट आगे अब हम आपको लिये चलते हैं घीम जिसमें अमिश जी निवास कुरते हैं प्रतीक्षा सभी लोगों को प्रतीक्षा होगी कि एक तो सा है और एक प्रतिक्षा यह बहुत ही फेमस बंगले हैं हाला कि जुह में अमिज जी के पांच छे बंगले हैं और में यह फेमस है क्योंकि यहां पर वो निवास करते हैं तो चलिए रोक कर साइड में गाड़ी को लगा कर हम यहां का फिल्मांकन आपके लिए करते हैं यह हुआ हैं दोस्तों उनके पिता-श्री भी यहां पर एक जमाने पहले श्री हरिवन श्राय बच्चन भी यहीं पर रहा करते थे और इसलिए अमिज जी ने इस बंगले को हूँ बहू उनकी याद में दोस्तों यहाँ पर यह रखा हुआ है और अमिज जी ज्यादा तर इसी बंगले पर शाम को पांच बजे यहाँ पर मुलाकात करते हैं लोगों से क्योंकि यहाँ पर अमिज जी और जया बच्छन जी यहाँ पर निवास करते हैं और शाम को पांच बजे संड़े के रोज यहाँ पर लोगों से दोस्तों मिलने के लिए बाहर निकलते हैं और बढ़ा ही पूरी रोड पूरी जाम हो जाती है शाम के वक्त और इसी बंगले से अब हम आपको सीधे लिए चलते हैं और ये पूरा जूग क्या अपोजिट साइड में इस बंगले के पूरा ये हम आपको लेकर आ चुके हैं दोस्तों ये रामाएना जी हां शत्रुगं सिना साहब का घर यहीं पर दोस्तों शत्रुगं सिना ने बहुत ही अच्छी अच्छी फिल्में दी है उनकी बेटी जी हां बहुत ही अच्छी अच्छी फिल्में उन्होंने करी है जी हां सुनाक्षे सिना और सत्रुगं सिना इसी बिल्डिंग में निवास करते हैं पूरी बिल्डिंग दोस्तों शत्रुगन सिना साहब की है और शत्रुगन सिना साहब के बेटों का नाम है लव और कुश और अब हम आपको लेकर आ चुके हैं दोस्तों जी हाँ फोटो देखकर तो आप समझ ही गए होंगे ये अनिल भी पूछेंगे तो यहां पर अनिल कपूर साहब निवास करते हैं अब हम आपको इसके पश्चाथ रामायर्णा की लोकेशन एक्जिक बताते हैं कि आप कैसे पहुंच सकते हैं इन घरों पर तो इसके बाद में अब हम आपको लेकर आए हैं शेटी टावर जी हां दोस्तो यह जो चुराया है दोस्तो यहां पर आपने महमूद हस्य कलकार महमूद साहब का नाम तो आप सभी लोग परिशित होंगे यह हस्य कलकार महमूद साहब का चौक है और यह सामने की बिल्डिंग में आप यह रोहिश शेटी की बिल्डिंग यह आप यह देख सकते हैं रोहि कपूर साहब का घर है और ये चुराहा दोस्तो हस से कलाकार महमूद साहब चोक के नाम से जाना जाता है और इसके पश्चाद हम आपको लिए चलते हैं जी हाँ दोस्तो अक्की अक्षे कुमार खिलाडी कुमार के घर जो की बिल्कुल जुह बीच पर इस्तित है ये सामने गोवर से देख लिए और इसी में संट तरिक मार पर तो क्षे कुमार रहते हैं तर्ड ऺोर पर रितिख रोशन रहते हैं यहां पर किया करते हैं चलिए अंदर का दरश्चे हम आपको दिखाते हैं किस तरह से लगता है इनकी बिल्डिंग का और नाम क्या है ये भी हम आपको दिखाते हैं और ये पूरी बिल्डिंग को आप ये देख सकते हैं अक्षे कुमार की खुबसूरत बिल्डिंग यही पर स इस बिल्डिंग में रहते हैं उस बिल्डिंग का नाम ये आप ये देख सकते हैं प्राइम बीच प्लॉट नंबर वन बहुत ही आप गूगल में भी आप डालेंगे तो वापस आप इस चखा पर आप आसानी से पहुंच सकते हैं जुहू चोपाटी की खुबसूरती को आप देख सकते हैं यहां से बेंडरा वरली सीलिंग की खुबसूरती को आप ये देख सकते हैं दोस्तों ये है मुंबई का जुहू तारा रोड और ये यहां पर जुहू कोली वाड़ा ये सामने इस्तित है और यहीं पर दोस्तों ये सामने की बिल्डिंग आप देख पा रहे ह इसे राज महल के नाम से जाना जाता है और यहीं पर विराट कोहली और अनुशका शर्मा जो है फिफ्ट फ्लोर पर निवास करते हैं और एट्थ फ्लोर पर दोस्तों कैटरीना कैव और विकी कोशल यहां पर इसी बिल्डिंग में रहते हैं यहीं पर दोस्तों आपको बताया हमने विराट कोहली अनुशका शर्मा विकी कोशल और कैटरीना कैव यहीं पर निवास करते हैं और इस बिल्डिंग का आपको जू फेसिंग अब हम आपको दिखाते हैं यह राजमहल बिल्डिंग का तो यह लीजिए आपको जू साइट से See facing की side से हम आपको यह दिखा रहे हैं यहीं पर जो यह building को पहले हमने आपको front से दिखाया back side से जू face side से आपको दिखा रहे हैं और यहीं पर विराट कोली अनुशका शर्मा 5th floor पर निवास करते हैं और केटरिना कैव जो है 8th floor पर विकी कोशल के साथ में निवास करती है और यहां की खुबसूरती दोस्तों देखते ही बनती है और सबसे टॉप फ्लोर पर इस बिल्डिंग के स्विंग पुल है जिसमें की बड़े हर इनसान का सपना रहता है और यह मुंबई से जितनी भी फ्लाइट है यहीं से टेक आफ की जाती है हर इनसान का सपना रहता है जो भी मुंबई शहर में आता है एक्टर बनने के लिए कि वो सी फेसिंग घर ले और यह जुहू बीच की खुबसूरती को आप यह देख सकते हैं इसके بعد में हम आपको आगे लिये चलते है जहाँ पर और भी फिल्मी सितारों के घर है और यह जुहू बीच की खुबसूरती आप देख सकते हैं इसके बाद में हम आपको पैंडरा लिये चल रहा है हम आपको लेकर आ चुके हैं बेंडरा ये है रनबीर सिंग और दीपिका पादुकोन का घर ये मननत शारुकान के घर के घर के पास में ही इस्तित है दोस्तों ये घर पेंडरा वेस्ट का ये है जोगस पार्क यहाँ पर बड़े फिल्मी सितारे यहाँ पर शाम के वक्त घूमने के लिए आते हैं और जोगस पार्क के पास में ही एक पुराने ओल्ड इस गोल्ड का घर यहाँ पर इस्तित है दोस्तों पहले ये दिखा देते हैं हम आपको और उसके बाद में पूरा पाली हिल लेकर जाएंगे ये प्रेम चोपडा साहब इस बिल्डिंग में टॉप फ्लोर पर दोस्तों निवास करते हैं और फ्लोर पर श्रुमन जोशी रहते हैं इसी पिल्डिंग के अंदर तो चलिए ये हम आपको दिखाते हैं और ये पूरा आसपास का शेत्र यहां का आप ये देख सकते हैं ये श्रुमन जोशी जो है फ्लोर पर दोस्तों रहते हैं और यहां से दोस्तों हम पाली हिल पर कह कुमार साहब रहा करते थे और संजेदत रविना टंडन संजीव कुमार और साथ में आपको दिखाएंगे करण जोहर का घर और अमजद खान का घर चलिए हम आपको जल्दी से जल्दी आपको लिए चलते हैं यहां से पाली हिल यह लेफ्ट में ब्लू कलर का एक बंगलो आएगा वहीं से हमें यह लेफ्ट लेना है यह आप देख सकते हैं ब्लू कलर का बंगलो यहां पर शूटिंग्स होगिरा भी हुआ करती हैं यहां से यह लेफ्ट लेया हमने और लेफ्ट लेने के पश्चात दोस्तो बस थोड़ी दूर आगे चलने के पश्चात हम आपको लेकर पहुंच चुके हैं जुबली कुमार जिन्हें की राजेंद्र कुमार सहाब के नाम से जाना जाता है चलिए आपको आज उनका जो है यह नहीं पर जिंबब भी ठाइब और यह यहां पर राजेंद्र scoop सहाब किया करते दोस्तों और बस थी यादें हैं रहे अफ्ची फिल्में उन्होंने के पुए हैं इसलिए उन्हें जूबली कुमार के नाम से जाना जाता था यह पास ही में यह डिर्ष को आपो ये बिल्डिंग है और ये प्रेमनाथ आपने सिनेविस्टा कंपनी का नाम तो सुनाई होगा उनके मालिक है प्रेमनाथ दोस्तों आज उनके बेटे समाल रहे हैं पूरी बिल्डिंग प्रेमनाथ सहाब की ही है अभी उनके बेटे जो सिनेविस्टा कंपनी जो है वो पूरी स किसले दोस्तों प्रेम नाध जी ने बहुत ही अच्छा कारिये किये हैं और इसके पफिन दूस्तों जितेंद्र जी पाली हिल पे पहले यहां पर रहा करते थे राइट-साइड में दोस्तों यह बंगला आ रहा है यह फ्यू आप hundred तो वो जुहू में चले गए हैं और उनका ये घर हुआ करता था और ये रणबीर कपूर का घर जिसमें रिशी कपूर नीटू सिंग रहा करते थे राइट साइड में ये पेड़ के पास में ये जो रेड कलर का है ये पूरा घर रणबीर कपूर का घर है दोस्तों और यहां पर अपनी मम्मी के साथ में यहां पर निवास करते हैं नीतू सिंग के साथ में और इसी के पश्चा दोस्तों अब हम आपको दिलिप कुमार साहब के घर लेकर चलेंगे बहुत ही अच्छे और नेक दिल इनसान रहें दोस्तों बड़ी बड़ी जबरदस्त अच्छी फिल्में दी हैं यह पूरा जो लेफ्ट साइड में आपके देख रहे हैं यह उनहीं की पूरी प्रोपरटीज है एक एकड में दोस्तों यह बंगला था आप इसको तोड़ कर यहां पर बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स का निर्मान किया जा रहा है और हम आपको दिखाएंगे वो घर जिसमें की दिलिब कुमार सहाब आखरी में सायरा बानो जी के साथ में रहा करते थे तो चलिए आपको आगे लिए चलते हैं और यहीं पर संजेदत रहते हैं तो पहले आपको संजेदत के घर आपको लिए चलते हैं दोस्तों और उसके पश्चात हम आपको दिखाएंगे दिलिब कुमार सहाब का घर और आपने करन जोहर रमिना टंडन संजीब कुमार अमजद खान का घर दिखाएंगे वीडियो में ब वाला कारों के घर आज आपको A to Z दिखने वाले हैं और ये संजेदत का घर Imperial Heights के नाम से दोस्तों ये पूरी बिल्डिंग संजेदत की है ये आप ये देख लेजिए ये पूरी संजेदत की बिल्डिंग है और इससे जैसे ही वापस हम चलेंगे यहां से इसके पश्चाद दोस्तों बंगला आता है दिलिक कुमार सहाब का जो की सोली टियर पार्क के नाम से है जिसमें की साहरा बानों के साथ में वो आखरी समय में दोस्तों यहां पर रहा करते थे तो चलिए आपको जगह दिखाते ह हैं यह सोली टियर पार्क और यहां पर यह अंदर बंगलो को आप यह देख सकते हैं यहां पर ही निवास किया करते थे साहरा बानों जी यहीं पर निवास करती हैं अभी भी और यह अब हम आपको लेकर आ चुके हैं नासिर हुसेन जिनोंने यादो की बाराद फिल्म अपने चाहते धरमेंदर धरम जी थे दोस्तों और बहुत ही अच्छी फिल्म रही है और इसके पच्चा दोस्तों अब हम आपको लेकर आ चुके हैं यह कमाल अम्रोही साहब का घर है लेफ्ट साइड में जिनोंने पाकिजा फिल्म बनाई थी दोस्तों और उनका स्टूड स्टूडियो भी है अंधेरी में जिसे की कमालिस्तान स्टूडियो के नाम से जाना जाता है और यहीं पर रविना टंडन राइट साइड में रहती हैं रविना टंडन यहां पर दोस्तों निवास करती हैं और यह अब हम आपको लेकर पहुंशने वाले हैं दोस्तों यह Sajiv Kumar सहाब का घर है और दोस्तों संजीव Kumar सहाब के घर के पश्चा चीह हैं दोस्तों शोले के ठाकुर को तो आपने देख लिया लेकिन गबड सिंग का घर कहां पर अमजद खान साहब रहा करते थे वो जगह भी हम आपको दिखाते हैं संजी कुमार साहब के घर से जैसे ही आगे चले जाएंगे इस गली में गली में लेफ्ट साइड में इसी चोटे नंबर का बंगला है अमजद्ध खान साहब का और उनकी यादे हैं दोस्तो यह भी बहुत ही अच्छे इनसान रहे हैं दो और चलिए अब हम आपको यहां से यह पूरा का पूरा आप यह पाली हिल पर यह बसे हुए हैं जितने भी कलाकार हैं उनके घर हम आपको दिखा रहे हैं आज और आपको एक बहुत ही बारी किया बता रही है यह समिता पाटिल की बिल्डिंग है राइट साइड में दोस्त के पच्चा जो जो भी घराएंगे हम आपको पूरा आपको डिटेलिंग में आज इस वीडियो में आपको बता रहे हैं और बहुत ही खुबसूरत जगह है दोस्तों यह और यह अब हम आपको लेकर आचुके हैं शाम ढलने को है और पाली हिल से यह हम आपको लेकर आचुक कहां पर करन जो हर की बिल्डिंग है दोस्तों और चलिए थोड़ा सा आगे चलने के बश्चाद आपको बताते हैं यह पूरा काटर रोड और सूरिय जो है अस्त हो रहा है और शाम होते होते तो मुंबई शहर के नजारे बड़े ही अनंद में हो जाते हैं और बस अब हम आ यह कर यह आज चुके हैं दोस्तो यह लेफ्ट साइड में यह करन जो हर की बिल्डिंग है दोस्तों यह ॐ लेफ्ट साइड में आपी देख रहे हैं यprofits जहर इनके डैड़ी जिन्होंने दोस्ताना फिल्म का दिर्मान किया था और आज कर जो हर इतनी बुलंदियों पर हु यह बंगलो है यह जो आप देख रहे हैं यहलो कलर का और संगीत समराट इन्हें कहा जाता था दोस्तो और यह आमिर खान की बिल्डिंग यह आप यह देख सकते हैं इसमें आमिर खान रहते हैं और इसी के साइड में दोस्तो जो बिल्डिंग है आमिर खान के साइड में ही इस इसे एश्वरिय राय की विल्डिंग है दोस्तों ये खुद की यहां पर उनकी ममी यहां पर रहती है और ये पूरा कार्टर रोड का खुबसूरत नजारा आप ये देख रहे हैं और अब हम आपको ऐसी बंगले पर लेकर चल रहे हैं जिसे की रंगीला फिल्म में होगी जिसमें आमिर कान और अर्मिला मातोड कर थे और इनके जो डिरेक्टर थे दोस्तों राम गुपाल वर्मा ने फिल्म बनाई थी और ये यहां की खुबसूरती मुंबई शहर की काटर रोड की तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस् रेकल